दोस्तों आज मैं आपके लिए दुनिया के सबसे खतरनाग कीड़े लेकर आया हूँ जिनको देखने के बाद आप ये कभी नहीं चाओगे कि ये आपके नज़दी का है क्योंकि ये छोटा सा कीड़ा आपके लिए इतनी बड़ी परेशा नहीं बन सकता है जिसके बारे में अपने सोच भी नहीं होगा जाइन्ट वेटा ये केड़ा नाकेवल आकार में बड़ा होता है बल्कि इसका वज़न भी काफी जादा होता है अजके समय में विलुप्थ होने की कगार पर है क्योंकि वहां के लोग बिलीओं को पालना पसंद करते हैं, जिनको giant weight खाना पसंद करती है, यही वजह ही कि वहां की government इस प्रजाती को विक्जित करने में लगी हुई है, कहा जाता है कि giant weight कीडों की सबसे पुरानी प्रजाती है, devils to flower mantis, कीडों की यह प्रजाती काफी अजी के बाद केवल एक साल तक जिन्दा रहते हैं और उस बीच कही बार इनका रंग बदलता रहता है स्पाइनी फ्लोवर मेंटिस इस कीड़े की प्राजाती में मेल और फिमेल दोनों कीड़े एक दूसरे से काफी अलग होते हैं जिसमें फिमेल कीडा अंडों में अपने बच्चे देता है जो एक बार में करीबन 500 अंडे देती है बताया जाता है कि इन कीड़ों को इनके यूनिक कलर से पेचाना जाता है और कई बार ये अपने उस कलर से भी अपने सिकार को अपनी और अकैसित करता है जो दूर से एक फूल जैसा नजर आता है जिराफ वी इविल 2008 में पहली बार इस कीड़े को खोजा गया गर्दन को इकाम में लेता है जो ज़्यादा तर काले हो लाल रंके होते है और वेग्यानिक आज भी इससे जुड़ी बाकी जानकारी जुटाने में लगे हुए पिना ठेट बग मुंग फली के सिरवाला ये किड़ा फल्गोरियड इंसेक्ट के नाम से भी जाना जाता है जो की साइज में 3.5 इंचे लंबा होता है और इसके पंक 5.9 इंचे के गरीबन होते है जो अकसर मेक्सिको के जंगल में पाए जाते है जिसको लेकर कई लोगों का मानना है कि ये इंसानों के लिए हामफूल होते है तो वही बाकी लोग इसे खतरनात नहीं मानते दोस्तो मुझे इस वीडियो को बनाने में काफी मेनत लगी पर आपको इसे लाइक करने में सिरफ एक सेकिल लगेगा इसे लिए वीडियो को लाइक कार दो और वीडियो के नीचे एक लाल बटने उस पे क्लिक कीजिए और सब्सक्रेब कीजिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद प्ली सब्सक्रेब करना मत बूलना